तो तो आज हमें एक बिल्कुल नए बिजनस आइडिया के बारे में जाने वाले हैं यह बिजनस आइडिया बहुत ही हाई डिमांड वाला है क्योंकि भारत सरकार ने 1 जुलाई 2022 से इस पूड़ट को कमपलसरी बना दिया है यही बज़य है कि यहाँ पूड़ट आने वाली समय में हर जगा आपको दिखेगा और इस पूड़ट का बिजनस बहुत ही प्रॉपिटबल होने वाला है और यही कारण है कि आपको इस बिजनस के बारे में जरूर जानना चाहिए दोस्तों आज हम बायो डिग्रेड़बल प्लास्टिक बैग मैनिफेक्चरिंग बिजनस की बात करने जा रहे हैं दोस्तों आप सबने निउस में सुना होगा कि 1 जुलाइट से सिंगल यूजेस प्लास्टिक बैग को बैन कर दिया गया है पूरे देशवर में इसका मतलब यहा है कि इसके जिगह पे अब दूसरी तरह की बैग आएंगे और भरत सरकार ने बायो डिग्रेडेबल प्लास्टिक बैग को अलाव किया है पूरे देशवर में यहाँ बैग पड़्यावरन के लिए नुकसान दायक नहीं है क्योंकि यह इसली डिस्पोजबल हो जाता है इसलिए दोस्तों इस पोड़क्ट की मैनिफेक्टरिंग बिजनस करना आप सब के लिए काफी फायदमन होगा और इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए गवर्मेंट बहुत तरह की सहायता रासी भी दे रही है जिसको कि हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे तो दोस्तों आईए जानते हैं कि बायो डिग्रेड़ेवल प्लास्टिक बैग मैनिफेक्टरिंग का बिजनस हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं इसमें किन-किन परकार की रॉब मेटेडियल की जरूत पड़ती है किन-किन परकार की मसीनों की जरूत पड़ेगी इसमें आपका profit margin क्या होगा, आपकी कमाई कितनी होगी और आपको इसकी marketing कैसे करती है तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों, बायो degradable plastic bag में जो raw material यूज होता है वह कोई plastic नहीं होता है बलकि इसमें मक्के, साबुदाने, आलू, इन सबके starch का यूज होता है यही वज़ा है कि यह पर्यावरन के लिए नुकसान दायक नहीं है और अगर कोई जानवर इसके खा भी ले तो उसको कोई नुकसान नहीं होता है इसके starch से दाने बनाये जाते हैं जो बिलकुल plastic के दाने जैसे ही दिखते हैं और उनके जरिए plastic का film बनाया जाता है, plastic का roll बनाया जाता है आप चाहें तो इन process के जरिए अपने in-house भी plastic roll बनाया सकते हैं या फिर starting में मेरा सुझाओ यह है कि आप market से बना बनाया plastic roll ले ले प्लास्टिक रोल लेने के बाद आपको इन प्लास्टिक रोल को automatic bag making machine में लगाना होता है और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस यह machine start कर दिनी है और यह machine automatically आपको bag बना कर देती है यह bag अलग-अलग size के हो सकते हैं, अलग-अलग design के हो सकते हैं अगर आपको इसके उपर printing करनी है, तो वह भी आपको इसी machine से हो सकता है लेकिन इस प्रकार की machine की cost थोड़ी बढ़ जाती है इससे पहले कि हम इसकी price की बात करें, पहले हम इसकी capacity की बात करते हैं अगर आप एक साधारन machine को लेते हैं, जिसको कि अगर आप 8 से 10 घंटे यूज करते हैं तो यहाँ आपको per day 500 kg का production देता है अमोमन आपको 1 kg में 20 रुपे का profit होता है तो इस प्रकार आपको हर रोज करीब 10,000 रुपे का profit होगा और आपको एक महिने में करीब 3,000,000 रुपे का profit होगा और जैसे जैसे आपके पास demand आते जाती है आप machine की capacity बढ़ाते जाते हैं या एक से दो machine ले जाएंगे तो आपकी जो earning है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि अभी इसका demand बहुत ज़्यादा आने वाला है हर जगह से आने वाला है तो यह business फटाफट स्टार्ट हो सकता है और आपकी कमाई इसी मेहने से सुरू हो सकती है हर जाएंगे झाला है प्लास्टिक बैक को बनाने का जो कॉस्ट आता है वहां करीब 220 रुपए से 225 रुपए पर केजी आता है वहीं आप इसको जो सेल करते हैं वहां करीब 240 रुपए से 250 रुपए पर केजी में सेल होता है Bio-Degradable Plastic Bag Making की जो मसीन आती है automatic वाली, वह करीब 6 लाख रुपए से सुरू होती है जैसे जैसे मसीन की capacity बढ़ती जाती है उसकी गुनवत्ता बढ़ती जाती है इसकी price भी बढ़ती जाती है इस business को सुरू करने के लिए minimum जो area की requirement है वह है करीब 1000 square feet और इसमें आपको करीब 2-3 लोग लगेंगे एक मसीन के उपर क्योंकि यहां प्रोजेक्ट गवर्मेंट से जुदा हुआ है और गवर्मेंट चाहती है कि यहां प्रोडक्ट जल्दी सी जल्दी मारकेट में आए इसी वजह से government इसमें बहुत तरह की grant आपको दे रही है जैसे की PM EGP प्रधान मंतरी Employment Generation Program इसके तहत आपको easily loan मिल सकता है आपको प्रधान मंतरी मुद्रा loan के जरीए भी इस project को start करने के लिए loan मिल सकता है अगर हम इसमें यूज होने वारे license की बात करें तो यहाँ पर आपको GST चाहिए होगा आपको उद्यम certificate की जरुद पड़ेगी आपको CPCB यानकी Central Pollution Control Board का भी certificate चाहिए होगा और CIPET की भी certificate की जरुद पड़ेगी आप किसी भी CA के पास जाके यह सारा certificate बनवा सकते हैं अगर हम इसकी sales और marketing की बात करें तो दोस्तों यह एक ऐसा product है जिसकी market में बहुत ही ज़्यादा demand है और अचानक supply रुप जाने के कारण हर जगह इसकी demand और ज़्यादा बढ़ जाएगी तो आप जितनी जल्दी इस business को start करेंगे आपका business उतनी जल्दी चल पड़ेगा आपको बस हर shopkeeper हर दुखानदार के पास जाना है उनको बताना है कि आपके पास यह bio degradable plastic bag है वह अपने आप आपसे आपका bag खड़िदना सुरू कर देंगे उसके साथ साथ आप इसे wholesale में भी बेचें दोस्तों अगर इस वीडियो को related आपके दिमाग में कोई भी doubt है कोई भी संका है तो नीचे comment करके पूछें मुझे बहुत ही जारा खुसी होगी आपके सवालों का जवाब देखा दोस्तों नए business idea पे मेरे और वी वीडियोज हैं जिसका link मैंने नीचे description और उपर i button में दे रखा है इस वीडियो को देखने के बाद आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सस्क्राइब भी करें ताकि आपको हमारी सारी वीडियो टाइम पे मिलती रहें मिलते हैं फिर अपने अगले वीडियो में तब तब के लिए बाई बाई